माफ करना हम अंदर आ सकते हैं मगर आप लोग है कौन बाइलेक्षिन हो रहा है ना हम लोग वोटर लिस्ट चेकर ने आए गॉर्मिट के आदम है हम लोग अच्छा आईए मिस्टर दिक्षित का नाम तो आपने बाहर नेम प्लेट पर पढ़ लिया होगा मैं उनके पत्नी हू भागय लक्ष्मी यह हमारी बेटी है विद्या और एक बेटा है विक्रम और कोई नहीं है बस हम इतने ही है घर के बाकी लोग कहा है बाप बेटे बाजार गये हैं आप लोग कुछ चाइवाई लेंगे भाई साब लेने ही तो आए है बचे लोग अरे अरे यह क्या कर रहा अच्छाव बेरे बेटे को आच सलाम आलेकुम मुस्तफा क्यों बहुत जल्दी में होगा है लोग अम्मा एक नाम बताना भूल गई मैं भी इसी कुन्बे का हूँ इसी फ्रैमिली का हूँ मुस्तफा जामने, जामने, इसे अंदर लेजा, इन्हें मैं सही नाम बता बताता हूँ हौँ, हौँ, शौर वाँ टी मुल, बता हूँ हौँ मताता हूं तुझा है कि प्रुट प्रुटो प्रुटो झाल वाल कि अप्रुटो प्रुटो झाल झाल कौन थे वो लोग मेरी बच्ची को क्यो लेके जा रहो थे यह सब तुमारी वज़े से हो रहा है जब सब तुम इस घर में आयो हमारा जीना दुबर हो गया है ठीक है तुम्हें चलता हूं जाओ चले जाओ मगर इतना बता के जाओ के कौन थे वो लोग तुम्हें अपने पवित्व कुरान की कसम कसम ही दिये तु सुन लो वो विपीन के लोग थें क्या बिगाड़ा है मेरी बेटी ने उसका मुन्नी अंदर जाओ विपीन मुन्नी के साथ रिष्टा कायम करना चाहता था क्या शादी का नहीं एक रात का जिसम का सौधा माफ कर अम्मा ये बात मुझे साब साब कहनी पड़ी अम्मा वो भेडिया मुन्नी की इज़त के साथ खिलवाड करना चाहता था इसलिए तुम्हारे न चाहने पर भी मैं इस घर में पड़ा रहा है ताकि इस घर के आब रूबर करार रहे है तुम्हारी और विपीन की बाते मेंने साफ साफ सुन ली थी मुस्तफा तो फिर मुझसे क्यों चुपाई हमने भी एक बात चुपाई थी ममा इन्होंने आकर हॉस्पिटल का बिल भी दिया था और डाड़ी की जमानत भी करवाई थी मुझे पताया क्यों नहीं किये खून विद्या विद्या चल दे दावर लेकरा कोई जरूरत नहीं मामुली खावाया अम्मा मुझे माफ कर दू मस्तफा मैंने तुम्हें गलत समझा तुम अपना खून बहाकर मेरे घर की इजद बचाते रहे और मैं नफरत करती रही तुमसे अम्मा तेरी नफरत में भी प्यार था जिसकी मुझे तलाश थी इन जखमों से तो बहुत पुराना रिष्टा लेकिन इस परिवाद से मिला हुआ प्यार मेरे लिए नहीं चल पिटा तुम क्यों रो रही हो चलो रो लो क्योंकि आज के बाद इस कर में कोई रोएगा नहीं ले तेरा भी नमक्खा है तू जहां चाहती है वही तेरी शादी होगी यह बच्चे एक दुसरे से बहुत प्यार करते हैं इस मेने की बिस्तारिक बहुत मुबारक है उस दिन शादी हो जाए तो देखो मैं अरुन का बाप हूँ इसकी शादी कब कैसे और कहा करनी है इसके लिए मुझे किसी की इस बाइलेक्शन की एहमियत को आप समझे अगर हम यह एलेक्शन हार गये तो हमारी सरकार गिर जाएगी पार्टी का नामनुशान खत्म हो जाएगा अपोजेशन आप भी रुपए की फिक्र मत कीजिए ब्लैंक चेक देने के लिए तयार हूं मैं इंट का जवाब पत्तर से दीजिए लेकिन किसी भी कीमत पर खुदा के लिए इस एलेक्शन को जीत किए आप फिकर मत केजिए एक आदमी है जो ये ओपोजेशन की एट से एट बजा सकता है बुलेट का जवाब वो बारूत से दे सकता है वो है मुस्ताफा चलीं क्या ने, आप भी खेले है खेलूँगा यह हमाने ये लिए नहीं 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 नव घएंगा, मैं खेलता हूँ में कुन लोओं? कै बैठ तु खेल, तु खेल अबेना य немнож Assalam 공ba मालूम था आप जरूर आयेंगे थोड़ी देर होगे आईए अम्मा यह है अब्बा जिन्होंने मुझे पाल पोस कर बढ़ा किया अब्बा यह है मेरा नया परिवार कुछ अकेले में बात करनी थी मैं आपके लिए कॉफी लाती हूँ नहीं उसके कोई जरुदत ने अमा, अबम उस्टे अकले में कुछ बात करना चाते हैς कही अबबा मुस्तफबा मुझे तुमारी मदद की जरूरत है मुझे किसी भी हालत में उन लोगों की बाइलेक्शन जिताना है इतना तो मैं समझता हूँ अबबा तो फिर ये क्यों नहीं समझता कि तेरे अबबा को तेरे जरूरत है मुस्तफा में तेरे सिवा किसी और पे परुषा नहीं कर सकता इस दंगे पसाद में मेरी जान भी जा सकती है इसके बदले में मुझे क्या मिलेगा मुस्तफा अपने अब्बा से सौधे बाजी करेगा अब्बा से नहीं लेकिन आपके उपर जो बैठे हैं उनको तो कीमत चुकानी पड़ेगी आपने ही कहा था इस धंदे में जजबात की कोई कीमत नहीं तू नहीं मांगता तू भी मिल जाता बोल क्या चाहिए दिक्षित की नौकरी बच्चे के लिए एड्मिशन बच्चे की शादी के लिए पैसे इस परिवार की हिफाज़द बस और कुछ नहीं बड़ा जजबा दी हो गया मुस्तफा जब से देख रहा हूँ परिवार की बात कर रहा है मिल जाएगा लेकिन काम पूरा होने के बाद अबबा का हर लबसर आखो पर काम हो गया समझो चाहे मुस्तफा की जान क्यों ने चली जाए अरे मरे तिरे दुश्मन सरकार अबबा को पैसे दे रही है अपोजिशन हमें पैसे खिला रही है अपनी तो पांचों उंगलियाग ही में है और सर जलती हुई कड़ाई में होगा क्योंकि अबबा का कमांडर गुलाम मुस्तफा है अपोजिशन की हारिया जीत से मुझे कोई वास्ता नहीं मुझे मेरे बेटे के खुन का बदला लेना है इस इलेक्शन के धानली में मुस्तफा को खतम करना है मेरा एक ही मकसुद है मेरे बेटे के माथे पर गुलाम मुस्तफा के खुन का ठीका लगाना मुन्नी, यह तुम्हारी चुड़ी, जाम माने गिर भी रखी थी और यह कुछ यादे है, अपनी शादी में जरूर पहन लेना जिस शादी के लिए आप अपनी जान जोखिम में डाल रहे हो, मुझे ऐसी शादी नहीं कनी भीया मुझे भी ऐसी इइनजिनियरिंग की सीट नहीं चाहिए, अस्ताद मुस्तफा, तुम्हें जाने की जरूरत नहीं तुम कहीं नहीं जाओगे मुस्तफा, जिस बुराई के रास्ते को तुम छोड़ चुके हो तुबरह हम तुम्हे वह हुआ जाने नहीं देंगे तेरा शुकर है खुदा, मैं तो लावारिस था लेकिन मेरे मनने के बाद मेरी लाश लावारिस नहीं होगी, कोई तो है मेरे जनाजे को कंदा देने वाला जी, ऐसी अशुब बातें नहीं करते बेठा अम्मा अल्ला ने मुझे मेरे लिए आसुबाहने मला घर दिया है, हर पल मैं इसे खुछ देखना चाहता हूँ मुझे तो जाना ही होगा जाने से पहले तेरे हाथ की एक कॉफी मिल सकती है अपले दयानन ये वादा है, तुम्हानी नोकरी तुम्हें वापस मिल जाएगी बिक्रम, तुम्हारे आडमिशन पक्की समझो दिल लगा के पढ़ाई करना, मुन्नी के शादी में कोई कमी नहीं होगी बोलो मालकेन, मालकेन मुस्तफा श्युक्रिया बिक्रिया श्युक्रिया वार आडमिए घुक हुद्ध एापस तुम्हेर अब मुझे क्या करना है मुस्तफा भाई कभी तो अपने दिमाग से काम कर सुदामा हमेशा मुझे क्या करना है मुस्तफा भाई इस गर को तुम्हारी जरूरत है इस गर की हिफाज़त और शादी का इंतिजाम तुम्हारी जिम्मेदार है मुस्तफा वाय, मुझे आंधी आने की आर्ट सुनाई दे रही है आंधी नहीं आएगी सुदामा हाँ, थोड़ी हवाँ जरूर तेज होगी, कुछ धूल उड़ेगी, कुछ सुखे पत्ते गिरेंगे, बिखरेंगे इधर उदर पर जो पेड मजबूत है उसे जर से उखार फेंकने की ताकत उस अवा के चुके में नहीं होगी, फिकर मत करूँ गाली रोको, गाली रोको सलाम अलेकु मुस्ताव भाई, मुस्ताव भाई ऑपोजिशन वाई लोगो ड्रा धम कार रहे है कि राम परसाद चौदरी कोई वोड दो वापस चाहो दुबारा उसी पबलिक को धमका उकसा, बोलो राम परसाद चौदरी कोई वोड दोने तो काट डालेंगे पर मुस्ताव भाई अपना का निगेट तो डाक्टर सुरेश अधिकारी है जब बोला है वो करना चलो भाई लोग चलो एक बात तुम लोग ध्यान से सुन लो अंदर वोट सिफ राम परसाद चौदरी कोई देना वरना सबको काट डालूँगा अंदर सिफ वोट राम परसाद चौदरी कोई पढ़ना चाहिए तुम लोग भी सुनलो मैडम अंदर वोट सिफ राम परसाद चौदरी कोई देना वरना वर्टे नहीं है यह मैं क्या सुना हुँ मुस्तफा क्या तुम्हारे आदमी पब्लिक को धंका रहे कि ऑपोजिशन वाले को वोट दो अब्बा मुझे अपने तरीके से काम करने दो आप आम खाई ये पेड क्यों गिन रहे हैं वरोसा रखिये घर में जाके सोजाएए पब्लिक समझदार है झाल आ चलो सिर्फ राम प्रसाद चौधरा को लगना चाहिए समझे यह जबरधste है है तूदानेए करने का बोला ना सबस्ते पर राम प्रसाद चौधरा को लगना चाहिए समझे ज़ह चलissä सनुज दूसरी तरब करते हैं अ हुआ है है और भॉग वोट तुम लोग किसको देने जा रहे हो भाई वोट किसी को बता कर थोड़नत दिये जाता है जिसको दिल में होगा देंगे को जबरदस्तिया क्या वोट सिफ राम परसाथ चौधरी को इतेना वाना दिल निकालकर खुतों को खिला दुगा समझे वोट सिफ राम परसाथ तुने किसको वोट दिया सुरेश अधिकारी को वोट दिया राम परसाथ चौधरी को क्यों नी दिया अरे तु क्या समझता है हम डर गए क्या अरे यार तो उल्दा हो गया सब अरे साब आगे चलो साब ये सब अपने उपोजिशन वालों को वोट दे रहे हैं बगाओ सबको मारो सालोगाओ यपोची को मारो Vegetना हुआ को बह वोटाओर को को ग्मारो आगेम को को tala सु को ये सम sectर पर वालों को ऑ्रेस पना हैं आगे ख्रेसा वालों को आद़ुू 5,एूआएब को धिए सुआए़ अरे हैं आगे भालों को मुस्तफा oh shit oh shit oh shit oh shit oh shit क्षब्सार थे! मसलम लोगों पर जुलम कर रहा है अगर ताकत है तो अपनी कैंडिडेट को जिता के दिखा मुस्तफा भाई अंदर रोहन जवरदस्ति अपने कैंडिडेट को उपर ठपे मार रहा है स्टफ़ा थप्पे कैसे लगाने मैं से खाता हूं ते रखो येस जानो अंदर ठप्पे लगा चलो अंदर झाल झाल ये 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 खेगा कि बमां घुर नहां ऑब अ हर्ण6 एर्फ cuántов quello cesena मृसल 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 मॉसल मृसल मृसल नutes मृसվ तेड़िर प्रितो Ursus हमस्वार्द मिरただने कि एले कि एल일竭के कि एल टार मजा paragraph रेेटा एल Jakarta वर कि एले कि एले काइटिक एले कि एल हो न आ। म slightमादा एल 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 हुआ एल मांटर एल एल होल एल सक हानि हुआ एल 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 मुस्तिफा, मुभारक हो, इम्तियाज भाई थेंक्यू, थेंक्यू, यह सब तुम्हारी वज़ा से हुआ है बस बस आओ, आओ ना अब बैठिये शुक्रिया मुस्तिफा, यह सब तुम्हारी मेहनत का नतीजा है इस मेहनत के बदले में मैंने कुछ मांगा था, अब बाने वादा किया था वो सब कुछ तुम्हें मिल गया समझो क्योंकि तुम्हारी वज़ा सा ही हम यह इलेक्शन जीते हैं कौन सा इलेक्शन नहीं जीते 86 के इलेक्शन ने सीने पर लखिर की है 91 और 96 के इलेक्शन में पीट पर ठपे मारे हैं यह पहला इलेक्शन है जिसने मेरे बदन पर दस्तकत नहीं किये जानते हैं हर वक हमारी जीत की मोहर पहले तुमारे बदन पर लगती है बाद में रिचल्टे क्लियर होता है एक बात कहना चाहता हूं कोई तो इलेक्शन गुंडों की मदद के बगार चितके दिखाई है अब इन दिनों में ऐसा मुम्किन नहीं है मस्तफा तुम तो जानते हो इलेक्शन के बाद हर वक की तरह पुलीस मेरा पीछा कर रही है अब तुमारी हिफाज़त हमारा फार्ज है नहीं मेरी इफादत की फिकर मत कीचिए लेकिन आज के बाद इस तरह की मदद की भी मुझसे उमीद मत रखिए हैसे ये गुलाम आपके लिए मर चुका समझे बेहन के शादी के बाद मैं अपने आपको पुलिस के हवाले कर दूँगा जेली मेरा आखरी ठिकाना होगा जो भी सच है वहां कबल करूँगा गाड़ी रोको, गाड़ी रोको खुदा हाफिस खुदा हाफिस ये मस्तफा आपका खास आदमी है? मेरे बच्चे की तरह है? अब वो खुद को कानून के हवाले करने की बात कर रहा है ऐसा ही आदमी हमारे लिए खातरनाक थाबित हो सकता है ने, ऐसा नहीं होगा वो मेरे बात नहीं टालेगा मैं उससे समझाओंगा कि वो अपने आपको कानून के हवाले ना करें समझेगा तो ठीक है अगर ना समझे तो वो जिन्दा नहीं उसकी लाश ही पुलिस के पास जानी चाहिए नमस्ते, नमस्ते बाबी जी नमस्ते, आईए सैसराय जाके हमें भूलना जाना अरे अब ले भी इसको देखेंगे तो मेगोशी हो जाएंगे सुन्दर लग रही है ये इसकी नजर न लगी हम अरे जीजल जी के तो बाब बाबाबा इस परात आई तो रुकना अरे तेरा क्या विद्धिया तू तो उसे रोज देखेगी अरे भग्या लक्षमी बारात आगई है ए जी, मुस्तफा के हाद से जब तक ये शगुन के चावल विद्धिया के माथे पर न गिरे मुस्तफा का आशिरवाद न मिले क्या फाइदा ये रोशनी ये धूम दरक का क्या मुस्तफा कहा है मिस्टर दिक्षिन भाग्या लक्षमी तुम शान्त हो जाओ मुस्तफा ने वादा किया न वो जरूर आएगा अब मैं जाओ बारा पाइए न नमस्ते आशिए नमस्ते नहीं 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 मुन्नी आख्रे बन कर ले मुन्नी आख्रे बन कर ले मुन्नी तुन्हे कुछ नहीं देखा कुछ ने देखा तुने नीचे सब रहा देख रहे होंगे चलो पल्लू ठीक कर ले यह लगा दे यह देख शावाज गुडिया लग रही है गुडिया चलो वो देखो मुस्तफा तुम यहां से कैसे अरे अमा मुस्तफा हूँ कई से भी आ सकता हूँ बैट नमस्ते बैटे सलाम चंदन साब लगता है आपको न्योता मिला है माफ करना मुस्तफा भाई इस वार मुझे तुम्हें ग्रिफ्तार करना ही पड़ेगा वारंट है मेरे पास मालू मैं मुझे कर लो लेकिन थोड़ी देर रुकना होगा अंदर बहन के शादी हो रही है रसम पूरी होने के बाद आपके साथ चलता हूं हमें पहुँचाने के बाद यहां के खाना काके जाना बड़ी मुकद्दस गड़ी है की कह मुस्तफा भाई सुदामा फिलाल इनका मुमी ठा करो यह चलो हम बाकी के लोग रहा देख रहे है आपके लोग रहे है ओम मंगलं बगवान विष्णु मंगलं गरड़त दला मंगलं सुदी काशाई मंगलं अन्योः स्वर्व मंगल मांगल्ली शिवे सर्वार्थ साधिके चरणनी त्रम्विखे दोरी नायनी नातु अब शान तो अब तो आजाद हो जा थोड़े दिन के लिए हम पिंजडे में जाएंगे पिंजडे में जाएंगे जाएंगे अस्सलाम अलेकम अपना मुस्तफा ये विकरम के अड्मिशन का लेटर ये मिस्तदिक्षित के नौकरी का और ये मेरी तरफ से बच्ची के लिए तोफा शुक्रिया पिकरम मुस्तफा मेरे एक इशारह पे पुलिस यहां से वापस जा सकती है नहीं अब्बा अब मैं उपर वाले का इशारह जान चुका हूँ आज तक जो भी के अब्बा के लिए किया अब बस कितनी बार आपके कहने पे ये पुलिस वापस गई है अब की बार मैं इनके साथ चाहूँगा जाने से पहले इस खर के खुशी के लिए शुक्राने की दो रकत नमास पढ़ना चाहता हूँ बस बिसमिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम दो रकत नमादे शुक्राना पढ़ता हूँ मैं खुर्बतनिल्लाह बिसमिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम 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 लमियलीत וलमियलद वलमियकुन लभू, कुफवन अगठ ल्लाअः आखबर स्वान रब्यलाजी में आपे हम्दे समे अल्लाह अल्लाह अपर स्वान रब्यलाजी में आपे हम्दे स्वान रब्यलाजी में आपे हम्दे स्वान रब्यलाजी में आत्यू कुलाजी में आत्यू अस्वान क्या हो मुस्तफा बोल किसके हुकम से अब्बा के हुकम से मुस्तफा भाई अब्बा के हुकम से अब्बा इस सीने की हर जगा आपकी थी दो गुलिया असानी से रह साती पीट पे क्यो मारा उस्ताद अब्बा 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 मुस्तफा भाई पहली बार मैंने आपको बिला पुछे कुछ किया ठीक के आल्या हुआ हुआ टीक अब्बा इंच अब्ब। तीरा गम मेरा गम अप जैसा सनम हम दो आनों के एक कहानी आजा लग जगले बिल जानी आजा लगले बिल जानी